नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and blogs में स्वागत करती हूँ। तो पौष माह की एकादशी जो कि सफला एकादशी के नाम से जाना जाता है, तो आज हम आपको वीडियो में जानकारी देंगे कि Saphala Ekadashi kab hai, किस दिन मनाई जाएगी। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जो महीने सफला एकादशी है वो 30 दिसंबर को मनाई जाएगी और किस तरह से हमें मनानी है उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। तो ये एकादशी इस साल की आखिरी एकादशी है जो 30 दिसंबर को मनाई जाएगी और इस दिन व्रत रखने से सारे कार्य सफल होते हैं, इसलिए इसे सफला एकादशी के नाम से जाना जाता है। हर एकादशी के व्रत का महत्व अलग-अलग होता है। सफला एकादशी की तिथि 29 दिसंबर दोपहर चार बजकर बारह मिनट से शुरू होगी, जो 30 दिसंबर 2021 दोपहर एक बजकर चालीस मिनट पर समाप्त होगी। और व्रत का पारण 31 दिसंबर सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद दो घंटे चार मिनट यानी नौ बजकर अठारह मिनट तक कर सकते हैं। इस साल सफला एकादशी 30 दिसंबर गुरुवार के दिन पड़ने के कारण एकादशी का दिन भगवान विष्णु को समर्पित है। एकादशी के दिन विष्णु भगवान की पूजा की जाती है और गुरुवार का दिन भी विष्णु भगवान को ही समर्पित होता है। ऐसे में इस एकादशी का महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है। भगवान विष्णु की पूजा करने से व्यक्ति के सभी कार्य सफल होते हैं, इच्छाएं पूर्ण होती हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस खास दिन पर सफला एकादशी की व्रत कथा सुनना भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पद्म पुराण के मुताबिक जो लोग सफला एकादशी का व्रत रखते हैं उनके सभी पाप राजा महिष्मान के ज्येष्ठ पुत्र लंपक के पापों की तरह नष्ट हो जाती हैं। साथ ही उनमें अच्छे विचार और आचरण आते हैं। मान्यता है कि भगवान विष्णु की कृपा से उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है और जो लोग किसी कारण एकादशी का व्रत नहीं रखते उन्हें एकादशी के दिन भोजन में चावल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। झूठ एवं परनिंदा से बचना चाहिए। जो व्यक्ति एकादशी के दिन विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करता है उस पर भगवान विष्णु की विशेष कृपा होती है। साथ ही साथ सफला एकादशी की पूजा भी अन्य एकादशियों की तरह ही की जाती है और सुबह उठने के बाद सबसे पहले स्नान करके व्रत करने का संकल्प लें, फिर गंगा जल का छिड़काव करके भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करें। तुलसी के पत्ते, अगरबत्ती, सुपारी, फल, नारियल भगवान विष्णु की प्रिय वस्तुएं हैं, इसलिए उन्हें यही अर्पित करें और सफला एकादशी के व्रत की कथा पढ़े और उसके पश्चात भोग जरूर लगाएं। इस शुभ दिन कुछ लोग अपने घर में सत्यनारायण भगवान की कथा भी कराते हैं। तो ये थी खास जानकारी आपके लिए कि सफला एकादशी कब है और इसकी पूजा हम किस तरह से कर सकते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और reenakitchenrecipe and blogs पे अगर आप नए बने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।